बच्चे एक दिन के अंदर कितनी बार हलचल करते हैं? और एक है। हे गाइस, वीडियो के अंदर जितने भी मन में डाउट चल रहे हैं baby किक से रिलेटेड, वो मैं क्लियर करूंगी। साथ ही साथ में मैं अपनी प्रेगनेंसी के दौरान मुझे एक दिन में कितने baby किक्स महसूस होते थे, मेरे कुछ सब्सक्राइबर ने इस चीज़ को लेकर एक बहुत बड़ी कह सकते हैं कि सीक्रेट रिवील किया, उसे भी इस वीडियो में बताऊंगी। ओल्ड वाइफ्स ने क्या कहा है, कुछ क्लियर कट जानकारी के लिए लास्ट तक वीडियो को वॉच कीजिएगा गाइज, और आज के आज आपका डाउट डेफिनेटली क्लियर हो जाएगा। मैं आप सबके साथ श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom चैनल। पहली बार अगर आए इस चैनल पे सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को, वीडियो को भी आप लाइक कर दीजिए। चलिए यहाँ बात करते हैं कि baby किक्स जो है वो प्रेगनेंसी में तीसरे महीने, चौथे या पाँचवें महीने में कभी भी आ सकती है। जब भी आपके बच्चे की डेवलपमेंट पूरी होती है उस हिसाब से अगर उसने माइलस्टोन क्लियर कर लिया तो बच्चे की हलचल आनी शुरू हो गई। अब एक माँ जो है वो कैसे समझेगी कि ये बच्चे की हलचल है, क्योंकि पेट में तो ऐसे पॉपअप टाइप्स जो होते हैं वो गैस बबल्स भी होते हैं, तो कई बार बच्चों की हलचल को एक माँ गैस बबल समझ लेती है। और ये चीज़ें भी देखी जाती है कि अभी एक जो न्यू मॉम है या पहली बार माँ बनने वाली हैं, तीसरा ही महीना चल रहा है, पेट में गैस बबल्स है, उन्हें ऐसा लग रहा है कि नहीं उनकी baby किक्स तो तीसरे महीने में ही आ गई। तो यहाँ भी एक डाउट ज़रूर रहता है आपके अंदर। तो चलिए क्लियर कट जानते हैं कि गैस बबल और baby किक्स में क्या अंतर है। तो ये चीज़ें हैं कि अगर आपको आज baby किक्स महसूस हुई तो कल भी होगी, परसों भी होगी, लगातार नौवें महीने तक होगी, हर रोज़ बच्चे की हलचल आती है। अब बात करते हैं गैस बबल्स की। आज आपने गैस बबल्स एक्सपीरियंस किया, कल भी किया, यानी कि सप्ताह में दो से तीन दिन गैस बबल्स होते हैं, बाकी दिन पेट आपका बिल्कुल ठीक होता है, कोई गैस बबल्स नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई मरोड़े नहीं पेट के अंदर। तो मतलब कि एक और यहाँ चीज़ क्लियर होती है कि अगर baby किक्स होगी तो वो कंटिन्यूटी मेंटेन करेगी, वो हमेशा होगी, लेकिन गैस बबल्स होंगे तो एक दो तीन दिन में बिल्कुल सॉर्ट आउट हो जाएंगे और ठीक हो जाएंगे। क्योंकि मेरे पास फ्रीक्वेंटली पिछली वीडियो के अंदर कमेंट्स आ रहे थे कि मुझे तीसरे महीने में बच्चे की हलचल आ रही है, जिनका नाम था सरिता। तो सरिता जी ने ये कमेंट किया तो मैंने सोचा कि उनको एक वीडियो के थ्रू समझाया जाए कि देखिए वो ज़रूरी नहीं है कि वो गैस बबल्स है या baby किक्स है, उसको आप पहले ऑब्जर्व कीजिए, कम से कम दस दिन तो टाइम दीजिए, तब आपको अच्छे से अंदाज़ा लगेगा। एक बच्चा एक दिन के अंदर तीन से चार बार मिनिमम हलचल करता है और सबसे ज़्यादा बीस, पच्चीस या तीस बार भी baby किक्स कर सकता है अगर कंप्लीट ट्वेंटी फोर आवर के अंदर आप कंसीडर करें तो। कई बार मैंने इससे भी ज़्यादा बार बच्चे एक एक दो दो मिनट तक लगातार पेट में हिलते रहते हैं। ये चीज़ें आपको छठे या सातवें महीने के बाद एक्सपीरियंस होगी। मैंने बच्चे की हलचल 16 वीक पे कंसीडर की थी और एक्सपीरियंस किया। अब गाइज आप अपना बताइए आपने क्या अनुभव किया, और अगर आपकी पहली प्रेगनेंसी है तो आपको ढेर सारी बेस्ट विशेज़। बच्चे की हलचल आपको किस हिसाब से काउंट करनी है वो आप ज़रूर समझ चुकी होंगी अब तक।